इतने सारे जो योजना है इसमें काफ़ी सारे आप फ्रीबीज भी इनको कहा जा सकता है। तो जो ऑपोजिशन है वो कह रही है कि आपके पास इतना फंड्स है नहीं जितना आप लोगों को कह रहे हैं कि आप उन्हें देंगे, तो बैंक्रप्सी हो जाएगी। जैसे कि कर्नाटका में जो दिक्कत आ रही है कि जो इलेक्शन के दौरान जो प्रोमिसेस किए गए थे उनको फुलफिल नहीं कर सकते हैं।
उनका अनुभव वो बता रहे हैं, क्योंकि उन्हें कर्नाटक में उनको जनता को फंसाया है। पहले कहा हम ये देंगे वो देंगे फलाना देंगे, बाद में बोलते पैसे नहीं है, सेंटर ने देना चाहिए। घोषणा करने वक्त अपना चादर देख के घोषणा करनी चाहिए ना, हमारी कैपेसिटी देख के घोषणा करनी चाहिए। हमने जो घोषणा की है, ये घोषणा के लिए हमने मैं हमारे Ladli Behna के लिए तैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान किया है पूरे आर्थिक वर्ष के लिए।
बजट में, हम्म।
दूसरी बात, युवाओं के लिए हमने बजट में किया है पचपन हज़ार करोड़, साठ हज़ार करोड़ रुपया का पूरा प्रोविज़न हमारी सरकार ने किया हुआ है। और हम जो जीडीपी से 25% तक की आ, लिमिट में हम लोन उठा सकते हैं, हम तो 17.5 पर है।
हम्म।
और एफआरबीएम में 3% से आगे नहीं जाना चाहिए, उसमें हम पीछे हैं। हमने पूरी तरह नॉर्म्स फॉलो किए हुए हैं। हम अगले 3-4 साल ऐसी ये योजना 4-5 साल योजना का लागू पूरी तरह करते रहेंगे, इतना हमने प्रावधान किया है। ये योजना लागू नहीं होनी चाहिए, ये हमारे बहनों के खाते में पैसे नहीं जाने चाहिए, इसलिए ये सब बदनामी कर रहे हैं। उन्होंने तो देने की कोशिश नहीं की, ये अनएक्सपेक्टेड था उनके लिए। उनको ये पता नहीं था इतनी बड़ी पैमाने बड़े पैमाने पर ये स्कीम्स लॉन्च होगी। मैंने चैलेंज के साथ कहा है, 17 तारीख को हमारी Ladli Behna के खाते में, अकाउंट में 2 किस्त जाएंगे, अगले फिर एक, एक किस्त जाएगा, ये लगातार किस्त जाना शुरू रहेगा। और इसलिए क्योंकि हमने उसका प्रोविज़न किया है, हम जो बोलते हैं वो करते हैं। ये चुनाव तो आते जाते रहते हैं, हम उनके जैसे प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई, ये चुनावी जुमले थे, ऐसा नहीं बोलने वाले लोग हैं, क्योंकि हम जनता के बीच के लोग हैं।
तो ये महिला,
हम जनता के, जनता का मुख्यमंत्री हूँ मैं। मैं मास ग्रास रूट से आया हूँ और मास में जाता हूँ मैं। हम ऐसा फंसा नहीं सकते लोगों को, उनको हम फिर कैसे मुंह दिखाएंगे? ये हम वो नहीं है, जो बोलते हैं वही करेंगे, जो करने वाले होंगे वही बोलेंगे।
आपने पहले भी कहा अपने, हाँ,
कोर्ट में भी गए, कोर्ट में भी गए, ये रद्द होनी चाहिए, ऐसा कभी होता है? ये हमारी योजना है सरकार की, सरकार को अधिकार है हमारी जो बहना है उनको थोड़ा सा आर्थिक सपोर्ट देना। ये कैसे चलाते हैं घर? ये घर चलाना मुश्किल है, कितना मुश्किल है, ये कसरत है, ये कितना बड़ा एक्सरसाइज करती है हमारी बहना। ये वो लोग बोलते हैं डेढ़ हज़ार रुपये क्या है, भीख देते हो, डेढ़ हज़ार रुपये में क्या खरीद लोगे? लेकिन जो करोड़ों में खेलने वाले लोगों को डेढ़ हज़ार तो कम ही होगा। आज डेढ़ हज़ार रुपये से वो हमारी बहन बच्चे के लिए कुछ खरीदेगी, किताब खरीदेगी, अभी नहीं तो उसको कहीं मायके जाना है तो वो अपने हस्बैंड के पास पैसे मांगेंगी, तो थोड़ा ये
संकोच होता है।
संकोच होता है। अभी वो खुद उसके जेब में पैसे आएंगे। और एसटी बस में हम लोग ने फिफ्टी परसेंट किया है भाड़ा, कहीं भी जाओ फिफ्टी परसेंट महिलाओं को। तो ये जो पैसे हैं वो खरीदेगी, मार्केट में जाएगी, दुकान में जाएगी, अपने पति के लिए खरीदेगी, अपनी सास के लिए खरीदी करेगी। ये पैसा मार्केट में ही चलते रहेगा। ये अर्थव्यवस्था में ये ये पैसे कहीं बाहर नहीं जाने वाले, इससे अर्थव्यवस्था मजबूत होगी। और सबसे मैं मैं यही बताऊंगा, हमारे परिवार में भी मैंने देखा है, मैं भी गरीबी से आया हूँ, हमारी माँ कैसे घर चलाती थी, राशन के पैसे, दूध के पैसे, बच्चों के फीस के पैसे, कैसे कैसे उसको जुगाड़ करना पड़ता था। अभी ये पैसे जो मिलेंगे वो डेढ़ हज़ार रुपया हमारी बहनों के लिए बहुत ही आ, मददगार साबित होगा, क्योंकि ये पैसे रोटेशन में चलेंगे, इससे अर्थव्यवस्था बढ़ेगी। अर्थव्यवस्था ये, ये कुछ बहनें हमारी छोटा मोटा उद्योग कर लेगी, दो चार महीने के पैसे जमा करके, ये बहुत कुछ हो सकता है। और अर्थव्यवस्था को एकदम बराबर चलाने का काम ये हमारी महिला, हमारी बहना सबसे खूबसूरती नियोजनबद्ध तरीके से चला सकती।
Click here to watch the full episode.